दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज हम बनाएंगे nimone ki sabji. दोस्तों, आप देख सकते हो हमारे पास यहाँ पे hari matar के दाने हैं। दोस्तों, ये दाने देसी matar के हैं। हमें इस recipe में दोस्तों hari matar के दाने तो चाहिए, पर वो देसी वाला छीमी का ही चाहिए, उससे ज़्यादा ही टेस्ट आता है कुछ खाने में। उसके बाद दोस्तों हमारे पास यहाँ पे चार आलू है, आप चाहें तो आलू को और ज़्यादा भी ले सकते हैं। चार टमाटर है, अदरक है, थोड़े से लहसुन है, एक एक प्याज है, हरा वाला लहसुन की पत्ती है। उसके बाद दोस्तों हरी मिर्च है, हरा धनिया है। मसाले में क्या चाहिए दोस्तों, तो आप देख सकते हो हरी मिर्च है, हल्दी है, दालचीनी का टुकड़ा है, बड़ी इलायची है, छोटी इलायची है, काली मिर्च है और आधा चम्मच जीरा है। तो सबसे पहले दोस्तों हम आलू को काट लेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं आलू को छील के पानी में डिप कर दी हूँ, इसको हम काट लेंगे। दोस्तों आलू को हम जब भी छीले इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आलू को हमें तुरंत पानी में रखना है, नहीं तो आलू काले हो जाते हैं। कढ़ाई में हम डालेंगे दोस्तों सरसों का तेल। तड़के में दोस्तों हमारे पास यहाँ यहाँ पे हरे लहसुन की पत्तियाँ, तेज पत्ता है, दो लाल मिर्च है, एक दालचीनी का टुकड़ा है, एक प्याज है। इन सबको डाल देंगे। इसको थोड़ा सा लाल होने तक भूनेंगे। दोस्तों अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल की घंटी को बजाना ना भूलिएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो तड़के अच्छे से भून के तैयार हो गए हैं। इसको हम डुला देते हैं एक बार। इसमें हम डाल देंगे जो आलू को काट के रखे हैं, इसको भी अच्छे से तड़के में मिला देंगे। दोस्तों मैंने सब्जी की और भी recipe बनाई हूँ, अगर आपने नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए हुए आई बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अब इसको हम ढक देंगे दो मिनट के लिए। तो सबसे पहले दोस्तों हम सिल पे क्या करेंगे, hari matar को पीस लेंगे। इसको दोस्तों ज़्यादा हमें महीन नहीं पीसना है, हल्का दरदरा पीसना है, जैसे कि यहाँ पे मैं आपको पीस के दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से इसको हमें पीसना है दोस्तों। ये अच्छे से पिसा के इसको हम अलग बर्तन में रख लेंगे। अब मसाला को पीस लेंगे। दोस्तों nimone की recipe में हमें हरे धनिया, हरे लहसुन की पत्तियाँ, हरी मिर्च, इन्हीं सब चीज़ का प्रयोग करना चाहिए, जैसे कि इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आता है दोस्तों। तो ये देखिए पीस के तैयार हो गया है। तो चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो देखिए दोस्तों दो मिनट हो गया है, सब्जी खोलेंगे तो आप देख सकते हो सब्जी अच्छे से लाल होने लगी है। उसके बाद दोस्तों अब इसमें हम जो matar को पीसे हैं ये डाल देंगे, इसको मिला देंगे। दोस्तों हमें hari matar को इसी टाइम पे डालना है, जैसे कि अच्छे से ये थोड़े से कढ़ाई में लगने लगेगा तो इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आएगा। इसको ढक देंगे दो मिनट के लिए। उसके बाद दोस्तों हम टमाटर को काट लेंगे। तो यहाँ पे मैं टमाटर थोड़ा बड़ा बड़ा काट रही हूँ।
उसके बाद दोस्तों फिर से सब्ज़ी खोलेंगे, दो मिनट हो गया है। अब इसमें हम जो मसाला है वो डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच नमक या स्वादानुसार। इसको भी अच्छे से हम मिला देंगे। गैस की आंच मीडियम लो करके इसको भूनेंगे दोस्तों, जैसे कि इसका भी बहुत ही अच्छा खुशबू आने लगे। यहाँ पे मैं मसाले को अच्छे से मिला दी हूँ, फिर से इसको ढक देंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट हो गए दोस्तों, अब हम खोलेंगे तो आप देख सकते हो सब्ज़ी अच्छे से लगने लगी है। इसमें हम पानी डाल देंगे। यहाँ पे पानी मैं दोस्तों दो गिलास बड़े डाल रही हूँ, आप चाहें तो पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद इसको मिला देंगे अच्छे से। तो उसके बाद दोस्तों अब इसको हम ढक देंगे पाँच मिनट के लिए मीडियम आंच पे। पाँच मिनट हो गए दोस्तों, हम फिर से खोलेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो सब्जी कितनी यम्मी बन के तैयार हुई है। वाह, कितना अच्छा खुशबू आ रहा है सब्जी का। उसके बाद दोस्तों अब इसमें हम डालेंगे हरा धनिया। फिर से इसको डुला देंगे हम एक बार और गैस की आंच बंद कर देंगे दोस्तों, इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो दोस्तों आप भी hari matar aloo की ऐसी ही सब्जी बनाइए, खाइए और दोस्तों कमेंट में बताइए कि आपको recipe कैसी लगी।